विद्यार्थी मित्रो मैं विडिसी विवे कानन विद्याले की तरफ से आज आपको कक्छा 11 की जीव विग्यान के चेप्टर नमबर 6 पुष्पिये पाधित की सारी रिखी यानि की एनाटॉमी और फ्लावरिंग प्लांट के बारे में समझाऊंगा इसका ये सेकेंड रचना के बारे में काफी कुछ बता चुके हैं अभी हम उतक तंत्र के बारे में समझेंगे जिसकी उतकी रचना किस प्रकार की होती है तो विभिन पौदे के विभिन भागों में इस्थित उतक रचना वा कारे की दृष्टी से एक दूसरे से बिन्न होते हैं पर्मति उतक एक एकाई की रूप में कारे करते हैं, मिलकर काम करते हैं, उतकों के ऐसे समू को उतक तंत्र कहते हैं, यहनि समान या असमान प्रकार के उतक मिलकर तंत्र बनाते हैं, जिसे उतक तंत्र कहते हैं, और हमें तीन प्रकार के उतक पा जाते हैं, वाहेतवची उतक तंत्र भरण उतक तंत्र और संभनी उतक तंत्र जैसे कोई प्लांट है उसका हमने सेक्षन कटिंग किया सेक्षन कटिंग में यहां बीच का भाग अलग होगा किनारी का भाग यह जो होगा बाहे उतक तंत्र होगा नमबर वन बीच का भाग होगा है नमबर टू और नमबर थ्री यहाँ पर वहाग उतक की रूप में जो पानी और खनीज पतातों का भाहन करेंगे यह तीन नमबर होगा इस तरह से किसी भी प्लांट के सेक्षन कटिंग करें तो उसमें यह तीन प्रदेश दिखाई देंगे चाहें वो पाणड हो, प्रकांड हो, मूल हो सबसे पहले बात करें हम वाहतुची उतक तंतर की यह पौदों का सबसे बाहरी आवाण बनाता है जिसके तीन गटक होते है वाहतुची उतक तंतर में तीन गटक आए होते है पहला यह पौदे की बाहरी तुचा है इसकी कोसिकाएं लंबी, सटी हुई पैरिन काइमी, परन्द जीवदर भी कम होता है वाहतुचा एक अखंड सत्य बनाती है एक ही सत्य बनाती है, यहां पर यह सिंगल सर्फिस होती है इस तरह की सिंगल सर्फिस बनाती है और इसके उपर मूम के समार पर क्यूटिकल पाई जाती है क्यूटिकल रच्ण के लिए होती है, सुरच्छा करने के लिए और कभी-कभी नहीं भी पाई जाएगी, क्योंकि मूल में नहीं पाई जाएगी, तने में पाई जाएगी, यह पानी की हानी को रोकते हैं, मूल में क्यूटी गल का अभाव होता है, अगर इसकी बाहितोचा के बारे में देखें, और तो बाहितोचा में कुछ स्थानों पर को यह गाड राझल्स है, रंदर यह हम रचकोष के जते हैं, घास में दवारकोष के डंबल आकार कי होती हैं, जो यह आपको यहां दिखाई दे रह diplomatic यह, jumल आकार होती हैं बीलु कलर की जो hang April कोष है और यह रेट कलर के दिखाई दे रहे वह, आपको सहाय कोश दिखाई दे रहें द्वार खोश्टकामे क्लोरीप्लास्ट पाए जाता है जो रंदर को खुलने बंद होने के लिए सहायक होता है क्योंकि हरितकन होगे तो खुराग बनेगे खुराग बनेगी तो सांध्रता बढ़ेगी और सांदरता बढ़ेगी तो उनका खुलना बंद होना चलो हो जाएगा दौर कोशकाओं के चार ओर बिबिन आयम वा आकरती की कोशका होती है जने साहएक कोशका कहते हैं रंदर वासपोसन और गैस बिने में साहएक होते हैं यह गैस बिने में भी करते हैं आधिक मातरण में पानी हो उसको हवा में उडाने के लिए वासपोसन करने के लिए विज़ूर्ण होते हैं इनके ओपर कुछ रोम पायाते हैं वाईतचा पर पौदों की वाहे तोचा की कोशका अतिब्रदी करके रोम बनाती है जिसकी बारे में आगे बताएंगे मूल की वाहितवचा में एक कोशी मूल रोम होते हैं और तने में बहुँ कोशी मूल रोम होते हैं कुछ तोनों में होते भी नहीं अनपस्त होते हैं ये मूल रोम तने में शाखित या असाखित नर्म या कठोर होते हैं तो अचार रोम बास्पोसन को कम करने के लिए होती है तो यह हुगा वाहेतवचा उतक तंदर दूसरा है बरन उतक तंदर बरन मतलब जो भी खाली जगह बसती है तने के अंदर तने के अंदर या मूल के अंदर वाहेतवचा और शम्मनी पुल के बाकी की सारी जगे बरन उतक कहलाती है वाहेतवचा और शम्मनी लिखाईए वाहेतवचा वाहेतवचा वा सम्मन उतकों को छोड़कर पादप सिर्का मुक्त के बाग बरन उतक से बना होता है याँ जितनी भी जगे खाली मिलेंगी, वहाँ बर भरन उतक होगा इसमें सरल उतक और पेरिन कैमा आजाते हैं बरन उतक तंद्र, वाहित तचावा सम्वन उतकों को शोड़कर पादप सरीज का मुख की भाग भरन उतक से बना होता है इसमें सरलूतक जैसे पेरिन केमा कॉलिन केमा वो इसकलेन केमा होते हैं यह तीन तरह की उच्वे होती है यह तीनों में पहले पढ़ा चुका हूँ जणों वो तनों में बहनिल उतक निम्न में बिवेदец होता है जैसे कि वल्कूट जो भी मैंने चित्र बताया था उसमें वलकुट था जैसे कि इसमें देख लीजिए भी में बताया रहा हूँ ये ये देखिए बीच का भाग वलकुट है परिरम इसके चारों तरफ है बर इसी तरह से वलकुट परिरम मज्जा और मज्जा किरने ये इसका भरण उतक का भाग है इंग्लिस में कहते हैं ग्राउन टिशू सिष्टम ये मद्ध परण उतक मीजो फिस पत्तियों में भरण उतक की रूप में क्लोर प्लास्टिक तो होता है जिसे मद्ध परण उतक कहते हैं परण उतक में परण की अंदर की वीच की रचना जो भरण उतक कहिलाती है जो कि अभी चितर की रूप में बताएंगे यहाँ पर तीसरा तंत्र है संभनी उतक तंत्र संभन उतक तंत्र संभन उतक तंत्र जैलम वा फिलोयम से बना होता है उसमें जैलम होता है पानी को बहन करने वाला फिलोयम होता है खुरा को बहन करने वाला दुविज पत्री पादपों में सम्मर मंडल जैलम फिलोईम पक कैम्बियम से बना होता है जब कि एक पत्री पादपों में जैलम फिलोईम से ही बना होता है यानि कैम्बियम नहीं होता है कैम्बियम मतल दोनों को बाटने वाली बीच की रचना केंबियम की उस पस्ती और उनपस्ती का अधार पर सम्मर्मंडल दो प्रकार के होते हैं यह देखिए समवन पंडल में अरी एक आंतर हैं यहां बीच में जैलाम फिर फिलोयम फिर फिलोयम फिर फिलोयम फिर फिलोयम फिर फिलोयम इस तरह से लगे रहते हैं एक आंतर कहते हैं और यहां पर जब दोनों साथ में होते हैं जलवाख और अनवाख चैलाम और फिलोयम द बरकत होते हैं बीच में एदा पाई आदा केमियम पाई आदा को इंगलिस में केमियम कहते हैं और दोनों को अलग करता है तो यह खुला हो गया यहां से खुला हो गया बंद में क्या होता है ऐसे बंडल जिसमें केमियम का भाग होता है बंद सम्मर्ण बंडल कहलाते हैं जिसे अलग अलग तरिजांओ पर हो। एकंतर करम में लगे हो। तो अरिय समवन बंडल कहते हैं जिसे कि मूल में यह रिचना दिखो। अरिय है यह। अरिय बंडल लिखाई हुआ इसकी नीचे अरिय बंडल है। सेयुक्त बंडल जब जैलम फ्लोईम अलग-अलग तरिजा उपर नव होकर तरिजा में एक ही जगे पर लगे हों तो सेयुक्त बंडल कहलाते हैं, यह सेयुक्त बंडल हैं दोनों इसके अलावा इसकी बात करें, तो वाहे तो चागी, तो यहां जो दुविज पत्री पादब में आंत्रिक रचना, अगर हम मूल, तना और पत्ती इन तीनों रचनाओं की अंदर की बात करें, उनकी अंदर सेक्सन कटिंग करके उसकी प्रत्यक भग की बात करें, तो यहां व वाहेतुचा, बिक्ति, और बलकुट, यह सारे प्रदेस अलगलग दिखाई देते हैं, यह सबसे ऊपर वाहेतुचा है, यह वाहेतुचा एक इसतरी मर्दूत की यह डंबल आकार की कोसों की मनी होती है, बेरल आकार की कोसों की, यहां एक कोशी मूल रोम पायाते हैं यह एक कोशी मूल रोम है इसमें निकलते हैं इसके उपर क्यूटीकल का भाग होता है बाकी के भाग में यह बाहितुची उतक तंत्र हो गया अब इसके बाद में यहां यह भरण उतक तंत्र है पूरा का पूरा वलकुट है, मर्दू तक की ये पतली दीवालों वाली आइस थुलित कोशिकाओं से पूरा भरा हुआ विस्तार ये वलकुट कोशिकाओं हैं, यानि कि भरण उतक तंत्र, इधर भी इधर भी चारों तरफ, भरण उतक का अंतिम इस्तर परिचक्र होता है, अ इगनिन शुवेरिन का स्थुलिन पायाता है, जिसे कासपेरी पट्टी कहते हैं, कुछ कोशिकाओं पर कासपेरी पट्टी नहीं पायाती है, जिने हम पत्थ कोशिकाओं कहते हैं, उसके बाकी का बाद का जो विस्तार होता है, वो मद्धिरम जन कहलाता है, जिसके अंदर चैलम और फिलम लगे रहते हैं तो यह हुआ वाहितोची उतक तंद्र फिर संबरन उतक तंद्र और संबरन उतक तंद्र में जो अंतर तो अच्छा और परिचक्र तक पुरा विस्तार आया होता है इसके बाद का इसतर जो होता है वो होता है वलकुट जो मद्ध में आया होता हैं यहां पर कासपेरी पट्टी के बारे में बता हैं कि मद्ध में पाजाता है परिरम से घिरा हुआ सम्वन पूल होता है ये अरिय होते हैं तथा 2-6 तक होते हैं जैलाम फिलोयम के बीच बीच में वो पस्तित उतक कंजक्टिव उतक होता है मज्जा, दूबीज पत्री जड़ों में मज्जा उनपस्तित होती है बहुत छोटी होती है तो बीच में मज्जा का भाग कम होता है दूसरी बात करें एक भी पत्री मूल की तो एक भी पत्री मूल में भी इसी तरह की रचना है एक भी पत्री संद रचना में मूल समान होती है लगबग एक भी पत्री मूल में जैलम बंडल 6 से अधिक होते हैं बस और एक भी पत्री मूल में मज्जा बड़ी और विक्सित होती है इनमें केमियम नहीं बनता इसलिए इने दुतियक बरदी नहीं पाई जाती यानि सम्मनी पूल खुले प्रकार के नहीं होंगे बंध होंगे दोनों का अंतर देखें तो परिनम पार्शमूल या केमियम करने माण करती है केवल पार्शमूल करने माण करती है यहां केमियम नहीं बनता यहां पर सम्मन पूल दो से छे पायाते हैं यहां पर छे से देखोते हैं केमियम उपस्तित होती है यहां अनपस्तित होती है दुतियक ब्रद्धी यहाँ पर पाई जाएगी क्योंकि दुभी पत्री बनस्पती है दुभी पत्री में एक भी पत्री में यह नहीं पाई जाती मज्जा अनुपस्तितिया कम बिक्सित होती है यहाँ मज्जा बड़ी और बिक्सित होती है यहां पर यह देखें चित्र में कोई अंतर नहीं दोनों में उपर वाला भी चित्र देखा आपने यह दूसरा चित्र देखा यहां पर यह बाहित वचा यह नीचे अज़त वचा यह वलकोट विस्तार पूरा यहां पर परिरम और अंतर वचा और यह जैलम और फिलोम यो बड़े होते हैं प्रोटा जैलम और बड़े होते हैं मेटा जैलम और छोटे होते हैं प्रोटा जैलम ये जैलम के दो भाग है और फिलोईम बीच में यहां पाया रही है इस जगे पे फिलोईम पाया रही है मैं दूसरे दो च्टर दिखाऊँग gedacht जाइलम और फिलोयम दोनों यह बीच में इस तरह की रचना है ये फिलोयम है इस परकार से ये तने की और मुल की रचना है मुल की दोनों रचना है ये तने की रचना अगले लेक्सर में बताएंगे झाल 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 झाल